बहुत दिनों तक हल्की फुल्की वीडियो बनाने के बाद ख्याल आया कि चलो कुछ कॉन्सेप्चुअल वीडियो बनाते हैं, वही जो हम पहले रोजाना बनाया करते थे। बस फिर क्या था, आ गया मैं tense की वीडियो के साथ। लेकिन ये आम वीडियो नहीं है जो मैंने पहले बना रखा है। पहले मैंने tense को समझाने के लिए एक एक घंटे की छह पार्ट में वीडियो अपलोड कर रखा है ऑलरेडी इसी चैनल पर। आपको अगर समझना है कि tense को हम अंग्रेजी बोलने के दौरान कैसे यूज करते हैं तो आप जाके पहले उन सिक्स वीडियोस को जरूर देखिए। ये वीडियो कुछ स्पेशल है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर देंगे और tense का ये Special Case आप आज देख लें, मजा आ जाने वाला है आपको। और एक रिक्वेस्ट आपसे ये भी है कि रोजाना मैं एक शॉर्ट्स अपलोड करता हूं इसी चैनल पर, lingow, आ, वैसे lingow शॉर्ट्स नाम का भी एक चैनल है, वहां भी एक शॉर्ट्स अपलोड होता है और इस चैनल पर भी एक शॉर्ट्स अपलोड होता है। ये जो Special Case मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, बिल्कुल डायमंड स्पीकिंग कोर्स में मैंने इसी तरह से पढ़ाया है। हाँ, थोड़ा डिटेल में थोड़ा ज्यादा वहां पढ़ाया है, बट यहां उसकी एक झलक मैं आपको दे रहा हूं। ये उसका पार्ट वन है, Special Case ऑफ tense. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको मालूम है कि कुछ ऐसे केसेस हैं जिसको tense को पढ़ने के दौरान आमतौर पर अवॉइड कर देते हैं, आगे बढ़ जाते हैं लोग, इन केसेस को स्पेशली नहीं पढ़ते। जैसे वो आता है, खेलता है, कूदता है, दौड़ता है, लिखता है, पढ़ता है, हंसता है, बोलता है, ये तो पढ़ते हैं। बट इस तरह के जो सेंटेंसेस हैं कि जैसे मुझे आ, कार चलाना आता है, है ना, मुझे नदी में तैरना आता है, मुझे इस तरह की प्रॉब्लम्स को डील करना आता है, मुझे ऐसे लोगों से निपटना आता है, मुझे लोगों को उसकी औकात दिखाना आता है, मुझे बाएं हाथ से लिखना आता है, मुझे लोगों को मुंहतोड़ जवाब देना आता है। इस तरह के सेंटेंसेस अगर आपको बोलने हो तो आप किन स्ट्रक्चर्स को फॉलो करेंगे। स्टार्ट करते हैं। आता है या जानता हूं वाला सेंटेंस। जैसे अगर आप क्वेश्चन के फॉर्म में अगर बोले तो ऐसे बोलेंगे, क्या तुम्हें कार चलाना आता है? जवाब, अगर आपका जवाब हां में है तो आप ऐसे बोलेंगे, हां मुझे कार चलाना आता है। और अगर आपका जवाब ना में है तो आप कहेंगे, नहीं मुझे कार चलाना नहीं आता है। इसको इंग्लिश में बोलेंगे, do you know how to drive a car. इस हां में जवाब देंगे तो yes I know how to drive a car, और अगर नो में जवाब देना है तो no I don't know how to drive a car. ये तो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, लेकिन इसको हम इंग्लिश में बनाएंगे कैसे, बोलेंगे कैसे, इस तरह के सारे सेंटेंसेस को हम कैसे सॉल्व कर लेंगे, तो उसके लिए एक स्ट्रक्चर है। वो एक स्ट्रक्चर मैं आपको यहां पे दिखा रहा हूं। हिंदी में इसका जो फॉर्मेट होगा वो कुछ इस तरह होगा, सेंटेंस के लास्ट में आता है जानता हूं ये लगा होगा। जैसे मैं अंग्रेजी बोलना जानता हूं या मुझे अंग्रेजी बोलना आता है।
उसे आ, इस तरह की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना आता है या वो इस तरह की प्रॉब्लम को सॉल्व करना जानता है। मुझे तबला बजाना आता है, मैं तबला बजाना जानता हूं। इस तरह के जो सेंटेंसेस होंगे उसको आप इंग्लिश में कुछ यूं बोलेंगे। आपका स्ट्रक्चर होगा नो या नोज, सब्जेक्ट पे डिपेंड करेगा ये। नो या नोज के बाद आप how to plus V one लगा दीजिए। नो या नोज के बाद हाउ या how to plus V one, know या नोज के बाद how to plus V one. जैसे मुझे अंग्रेजी बोलना आता है तो आप क्या बोलेंगे, ये पॉजिटिव सेंटेंस हुआ आपका, I know, क्योंकि आई में नो होगा, नोज नहीं होगा। आई है या फिर यू है या फिर वी है या फिर दे है, इसमें नो ही लगाते हैं। I know, you know, we know, they know. I know how to, अब बोलना को इंग्लिश में स्पीक बोलते हैं। I know how to speak अंग्रेजी English. I know how to speak English, मुझे अंग्रेजी बोलना आता है। मुझे कार चलाना आता है तो आप क्या बोलेंगे, I know, आप खुद भी लिख सकते हैं कमेंट सेक्शन में, how to speak English. Sorry, car चलाना, I know how to drive a car. Car चलाना ड्राइव अ कार, ठेला चलाना पुल अ ठेला, रिक्शा चलाना पुल अ रिक्शा, बाइक चलाना राइड अ बाइक, घोड़ा चलाना राइड अ हॉर्स। आगे चलो नेक्स्ट वन, मुझे तैरना आता है। अब चलो प्रैक्टिस करते हैं पॉजिटिव सेंटेंस की। वहां तो था आपके सामने स्ट्रक्चर था, आप कुछ और सेंटेंसेस प्रैक्टिस कर लेते हैं। मुझे तैरना आता है तो क्या बोलेंगे, I know, I know how to swim, मुझे तैरना आता है। उसे सच बोलना आता है। यहां पर अगर आप उसे लड़का को मानते हैं तो आप ही यूज करो, और अगर आप समझ रहे हैं कि ये लड़की है तो आप शी बोलो। उसे सच बोलना आता है, ही या she. Knows how to, knows how to, सच बोलना स्पीक द ट्रूथ. अगर कोई लड़का है तो फिर होगा he knows how to speak the truth, और अगर कोई लड़की है तो ये होगा she knows how to speak the truth. उसे झूठ बोलना आता है, he knows how to tell a lie. लड़की अगर कोई हो तो she knows how to tell a lie. अब आगे बढ़ते हैं। इसके बाद अगर सेंटेंस आपका निगेटिव है तो जैसे मुझे अंग्रेजी बोलना नहीं आता है, I do not know या फिर I don't know, abbreviated form में। अगर हम इसको कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म में बोले तो I don't know how to plus V one. तो मुझे पियानो बजाना नहीं आता है, तो बजाना की इंग्लिश यहां पे प्ले होगा। क्या होगा? प्ले, it's play. बजाना के लिए प्ले यूज करेंगे। मुझे पियानो बजाना नहीं आता, I don't know, I don't know, I don't know how to, play the piano. Once again, I don't know how to play the piano. मुझे पियानो बजाना नहीं आता, मुझे अंग्रेजी बोलना नहीं आता। I don't know how to speak English. Next one, practice करते हैं फिर से। मुझे शेखी बघाड़ना नहीं आता। शेखी बघाड़ने को इंग्लिश में हम बोस्ट कहते हैं या फिर टू ब्रैग अ बोस्ट कहते हैं। डींग हाँकना के लिए भी यूज करते हैं। मुझे शेखी बघाड़ना नहीं आता। I don't know, I don't know, I don't know how to boast, B O A S T. Next one, मेरे दोस्त को दोस्त बनाना नहीं आता। मेरे दोस्त को, तो पहले माय फ्रेंड, मेरा, मेरे दोस्त को नहीं आता या मेरा दोस्त नहीं जानता, तो माय फ्रेंड डजंट नो, ये हो जाएगा। अब इसमें डू नहीं, इसमें डज लगेगा। My friend doesn't know. Do कैसे लगेगा और डज कैसे लगेगा, इसके लिए अगर वीडियो देखना है तो पूरे दुनिया का सबसे शानदार ट्रिक जिसका नाम है आयुर्वेद ट्रिक, आप जाके देखिए। ये मेरा ट्रिक है जो मैंने अंग्रेजी को दिया है। आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको वी वन वी फाइव में प्रॉब्लम होती है, आपको डू और डज में प्रॉब्लम होती है, चूंकि ऑलरेडी मैंने इस पर वीडियो बना रखा है तो मुझे इसमें फिर अभी टाइम वेस्ट करना अच्छा नहीं लग रहा। आप जाके डू डज की वीडियो देख लें, आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। आयुर्वेद ट्रिक याद रखेंगे। और इसमें एक हल्का भारी ट्रिक भी मैंने दिया है। ये सब कुछ ऐसी यूनिक चीजें हैं जो हिंदी मीडि-, हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स को, जो अंग्रेजी बोलना चाहते हैं, उनको ये बहुत अपील करता है, अच्छा लगता है। So just go and watch this, कुछ यूनिकनेस आपको दिखेगा वहां पर, जो बुकिश चीजें नहीं है, किताब से हट के ये चीजें। माय फ्रेंड डजंट नो, मेरे दोस्त को दोस्त बनाना नहीं आता। My friend doesn't know how to, how to make friends. अगला, क्या तुम्हें अंग्रेजी बोलना आता है? तो क्या तुम्हें आता है? Do you know, do you know how to speak English. क्या तुम्हें हिंदी बोलना आता है? डू यू नो, क्या तुम्हें आता है? Do you know, do you know how to speak Hindi. Next, अब यहां पर आपको कुछ सेंटेंसेस प्रैक्टिस कर लेना है। क्या आपको क्रेडिट स्कोर चेक करना आता है? क्या आपको आता है? डू यू नो चेक करना, how to check the credit score, ये लोन लेने में काम आता है। Do you know how to check the credit score. क्या आपको टाई बांधना आता है? Do you know, do you know, do you know how to knot the tie, how to knot, K N O two, K N O T knot मतलब बांधना। Do you know how to knot the tie. Next one, अब यहां पर <clears throat> आप इस टॉपिक पर कमांड कैसे करेंगे? ये एक बहुत यूनिक अप्रोच है मेरा किसी भी टॉपिक को कमांड करने का, कि मैं कहता हूं कि आप इसको आई पे बिठा लो और सेंटेंस को धीरे-धीरे लंबा करते चले जाओ। सब्जेक्ट के तौर पे आई चुन लो और सेंटेंस को लंबा करते चले जाओ। मुझे आता है आई नो, मुझे निपटना आता है I know how to deal, मुझे ऐसे लोगों से निपटना आता है I know how to deal with this, with these type of people.
या with this kind of person. मैं मुझे ऐसे जहर किस्म के लोगों से निपटना आता है। I know how to deal with these kind of poisonous people. आगे चलो, next one, play with I. अब यहां यहां पर जो सब्जेक्ट होगा आपका सिर्फ आई होगा, आई से खेलो। मतलब कि ये मेरा कॉन्सेप्ट इसलिए, मतलब आई को मैं इसलिए प्रायोरिटी में रखता हूं सब्जेक्ट के तौर पर कि आप देखेंगे कि जब एक इंसान 24 घंटे बोल रहा होता है, जरूरी नहीं कि वो इंग्लिश बोले, कोई भी जबान बोले, उसकी मादरी जबान क्यों ना हो, तो वहां ऐसा होता है कि वो प्रायोरिटी जो देता है ना, प्राथमिकता, वो अपनी मादरी जबान को देता है जो उसकी फर्स्ट लैंग्वेज है। मतलब फर्स्ट लैंग्वेज को प्रायोरिटी देता है, सॉरी सब्जेक्ट के तौर पर वो खुद को प्रायोरिटी देता है। उसके सामने आप फर्स्ट पर्सन रख दो, सेकंड पर्सन रख दो और थर्ड पर्सन रख दो, सबसे ज्यादा वो अपनी बात करता है, सत्तर परसेंट, बीस परसेंट सामने वाले की और दस परसेंट अदर्स की। ये एक शाश्वत सत्य है, एक यूनिवर्सल ट्रूथ है ये, इसलिए मैं सब्जेक्ट के तौर पे आई को बहुत प्रायोरिटी देता हूं। मेरी एक किताब भी है प्ले विद आई, आई से खेलो। मुझे खाना बनाना आता है, I know how to cook food या I know how to cook. मुझे हारमोनियम बजाना आता है, I know how to play the harmonium. मुझे अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करना आता है, I know how to solve my problem. अब यहां पर रैंडम प्रैक्टिस है, सब्जेक्ट कुछ भी हो सकता है। उसे बहाना बनाना नहीं आता, he does not know how to how to make excuse. बहाना बनाना को मेक एक्सक्यूज कहते हैं, make excuse. He does not know या he doesn't know how to make excuse. मुझे झूठ बोलना नहीं आता, I don't know how to tell a lie. Sonam को खाना बनाना आता है, Sonam knows how to cook. आगे बढ़ जाइए, ये टॉपिक आपका यहीं पर एंड होता है, पहला टॉपिक है ये। ऐसे चार टॉपिक मैं आपको अभी पढ़ाने वाला हूं। और अगर ये परसों 10 जुलाई से हमारा बैच स्टार्ट हो रहा है, जिसमें आपको मिलने वाली है ग्रुप क्लासेस, जहां टू वे कम्युनिकेशन होगा। आप 30 क्लास तक ट्रेनर से बात करेंगे, छोटे छोटे ग्रुप्स में क्लासेस होती हैं, कई सारे ट्रेनर्स होते हैं। और एक खुशखबरी उन स्टूडेंट्स के लिए जो सारी क्लासेस अटेंड करते हैं, पूरी तीस क्लास बिना एब्सेंट किए, उनको हम one on one session free देते हैं। इसके लिए बस एक ही क्राइटेरिया है कि आप एक भी क्लास में एब्सेंट मत करो, और एकदम होड़ मच जाती है पूरी क्लास करने की, फिर हम free one on one session सबको प्रोवाइड करते हैं। यह हमारी फ्री सर्विस है। साथ ही चार महीने का रिकॉर्डेड कोर्स भी आपको मिलता है, उसके बाद दस किताबें भी मिलती है। दस जुलाई से बैच स्टार्ट हो रहा है, जल्दी से प्ले स्टोर से lingow ऐप को आप इंस्टॉल करिए। कोई प्रॉब्लम हो तो इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करिए और प्लैटिनम बैच से जुड़ जाइए। अगला स्ट्रक्चर हमारा लगता है, लगा या लगेगा। जैसे मुझे आ, क्या बोलते हैं, आ, वो पढ़ने लगता है, या वो झूठ बोलने लगता है, या वो झूठ बोलने लगा, या वो झूठ बोलने लगेगा। अगर ऐसा सेंटेंस हो तो आप कैसे सॉल्व करेंगे इसको, मैं आपको बताता हूं। यहां पर देखिए, सबसे पहले है एग्जाम्पल, वो रोने लगता है। सिंपल प्रेजेंट का यूज होगा यहाँ पर, सिंपल पास्ट का यूज होगा, सिंपल फ्यूचर का यूज होगा। वो रोने लगता है, ही स्टार्ट्स वीपिंग। इसको हम स्टार्ट से शुरू करें, स्टार्ट्स लगाएंगे इसमें हम। ही स्टार्ट्स वीपिंग, वो रोने लगा। बस स्टार्ट्स को कुछ मत करो, स्टार्टेड कर दो। जो आपका V1 V5 है उसको आप V2 में चेंज कर दो और यहां पर shall will plus V1 लगा दो, बस कुछ नहीं है, यही है स्ट्रक्चर में। आप शुरू में ही यहां पर मैंने इसकी एक झलक दे दी है, इससे आप अच्छी तरह से इसको समझ गए होंगे। वो रोने लगता है, ही स्टार्ट्स वीपिंग। वो रोने लगा, ही स्टार्टेड वीपिंग। वो रोने लगेगा, ही will start weeping. आपके सामने ये सबसे पहला जो स्ट्रक्चर है वो है इसका लगता है। लगता है, it means start या स्टार्ट्स, ये डिपेंड करेगा आपके सब्जेक्ट पर। आपका पहला सेंटेंस है वो झूठ बोलने लगता है, पॉजिटिव सेंटेंस है। स्टार्ट करते हैं, वो झूठ बोलने लगता है, ही स्टार्ट्स। ही में अब स्टार्ट्स कैसे हुआ, V1 V5 के लिए आपको आयुर्वेद ट्रिक देखना पड़ेगा। ही स्टार्ट्स, सॉरी, झूठ बोलने लगता है, he starts telling a lie. Verb चौथे फॉर्म में होगा इसमें, इसका ख्याल रखेंगे। He starts telling a lie. अब इसकी प्रैक्टिस करते हैं। वो रात को चिल्लाने लगता है, ही स्टार्ट्स चिल्लाना, शाउट, शाउटिंग एट नाइट, या बच्चा है तो क्राइंग एट नाइट। मैं भविष्य के बारे में सोचने लगता हूं, आई में स्टार्ट लगेगा, स्टार्ट्स नहीं होगा इसमें। I start सोचने लगना, I starts thinking about, thinking about future. वो मुझे, वो लोग मुझसे, सॉरी, वे लोग मुझसे बिना कारण झगड़ने लगते हैं। तो वे लोग झगड़ने लगते हैं, दे स्टार्ट, मुझसे झगड़ने लगते हैं, quarrelling with me without any reason, बिना कारण। They start quarrelling with me without any reason. ये प्रैक्टिस हो गया लगता है का। अब लगे की, लगा की प्रैक्टिस करते हैं, ये पास्ट है तो स्टार्ट या स्टार्ट जो था ना आपका, वो स्टार्टेड में बदल गया, वर्ब चौथे ही फॉर्म में रहेगा। वो हंसने लगी, वो हंसने लगी, शी के बाद आप स्टार्टेड लगाइए, वर्ब आपका चौथे फॉर्म में होगा, वर्ब यहां पर हंसना है तो she started, she started laughing, laugh हंसना। प्रैक्टिस करिए। वे लोग अपने गांव में रहने लगे, they started to live in their village, they started to live, वे लोग रहने लगे अपने गांव में, इन देयर विलेज। जब दे होगा तो फिर यहां पर अपने के लिए आपको देर लगाना है। जैसे मैं अपने गांव में रहने लगा तो I started, I started to live in my village.
तुम अपने गांव में रहने लगे, you started to live in your village. मैं अपने भविष्य के बारे में सोचने लगा, I started to think about my future. I started to think about, think about my future. And the next sentence is, Sonam मुझसे झूठ बोलने लगी, Sonam started to lie to me. Sonam started to, Sonam started to lie to me. मुझसे झूठ बोलने लगी। अब चलो यहां पर फ्यूचर को डील करते हैं। फ्यूचर का जो स्ट्रक्चर है देख रहे हैं आप, subject plus shall will plus start plus V four. आपको कोई परेशानी नहीं होगी। आप अगर इसका पीडीएफ चाहते हैं तो lingow ऐप को इंस्टॉल करिए, फ्री मटेरियल में जाइए, वहां पर यूट्यूब वाले सेक्शन में आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। सोनम अब मुंबई में रहने लगेगी। अब लगेगी will start, will start living. Sonam shall या विल में से शैल लगेगा नहीं सोनम में, क्योंकि शैल सिर्फ आई और वी में लगाना है आपको। तो सोनम विल स्टार्ट लिविंग क्या हो जाएगा? Sonam will start living Mumbai में, in Mumbai. Sonam will start living in Mumbai. अब आगे सेंटेंसेस देखते हैं। वो नया स्किल सीखने लगेगा। He will start learning, he will start learning, he will start learning नया स्किल, न्यू स्किल्स। मैं आप लोगों की मदद करने लगूंगा। I'll start, I'll start helping you. Sharma ji बहाने बनाने लगेंगे। शर्मा जी विल स्टार्ट, वर्ब क्या है? बनाना, तो मेकिंग एक्सक्यूज, मेकिंग एक्सक्यूज। अब कमांड कैसे करते हैं? चलो कमांड करना शुरू करते हैं। मैंने कहा जब भी कमांड करने का मामला आएगा हम क्या करेंगे कि इसमें हम सेंटेंसेस को धीरे धीरे बड़ा करते जाएंगे। मैं प्यार करने लगा, I started loving. मैं उससे प्यार करने लगा, I started loving हर। कामयाबी मिलने से पहले मैं उससे प्यार करने लगा, I started loving her without getting success. कौन नहीं जानता है कि who doesn't know that I started loving her without getting success, है ना, सॉरी बिफोर गेटिंग सक्सेस, कामयाबी मिलने से पहले। अब चलो मैं हंसने लगता हूं। <clears throat> प्ले विद आई, आई के साथ खेलते हैं। इसमें मैंने क्या किया है, प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर तीनों को एक साथ कर दिया है। आई के साथ खेलते हैं, मैं हंसने लगता हूं, आई स्टार्ट लॉफिंग, ये प्रेजेंट है, आई स्टार्ट लॉफिंग प्रेजेंट है। मैं अजनबियों से वादे करने लगता हूं, I start making promise to strangers.
मैं अपनी गलतियों पर पछताने लगता हूं। पछताना को रिपेंट बोलते हैं। I start repenting on my mistakes. आगे चलिए, रैंडम प्रैक्टिस करते हैं। अब वहां पर आई नहीं होगा और भी सब्जेक्ट हो सकता है। वो बात बात पर हंसने लगता है। वैसे ये देखिए आप, ये प्रेजेंट है, ये पास्ट है और ये फ्यूचर है, और सब्जेक्ट भी अलग अलग है। यहाँ वह है, ये वह है, ये हम लोग है, आई नहीं है यहाँ पर। वो बात बात पर हंसने लगता है। बात बात पर इसके लिए इंग्लिश में यूज करते हैं ऑन एवरी सिंगल मैटर। क्या? ऑन एवरी सिंगल मैटर। वो बात बात पर हंसने लगता है। He start laughing on every single matter. वो तुमसे झगड़ा करने लगेगा। He will start quarrelling with you. हम लोग बॉस से बात करने लगे। We started talking to boss. Next one, अब हम फ्यूचर कंडीशनल की बात करते हैं। आपने दो स्ट्रक्चर कंप्लीट कर लिया। Let's come to the third structure. ये जो है if, when, as long as, as soon as. पहले मैं इसका मतलब बता देता हूं आपको। अगर आपका सेंटेंस, आपके सेंटेंस में अगर आता है तो आप if use करेंगे, जब आएगा आप when use करेंगे, जब तक आएगा आप एज लॉन्ग एज यूज करेंगे, जैसे ही आएगा आप एज सुन एज यूज करेंगे। सेंटेंस आपका अगर ऐसा हो कि अगर वो आएगा मैं जाऊंगा, देखो यहां ये फ्यूचर कंडीशनल है, इसमें गागेगी होगा ही, और ये गागेगी कंडीशन के साथ होगा, शर्त के साथ होगा। इसके नाम में ही सेंटेंस का नेचर है। फ्यूचर का सेंटेंस होगा, शर्त के साथ होगा, और शर्तिया जो सेंटेंस होगा वो शुरू होगा अगर से, जब से, जब तक से, जैसे ही से। मैं मौखिक बोल दूं, ओरली, देखो अगर वो आएगा मैं जाऊंगा, जब तुम लिखोगे मैं पढ़ूंगा, जब तक वो यहां ठहरेगी मैं बाहर नहीं जाऊंगा, जैसे ही तुम कमरे में जाओगे एक सांप देखोगे। इस तरह के सेंटेंसेस होंगे। बोलो मैंने जो अभी सेंटेंसेस बोला उस सारे सेंटेंस में शर्त था या नहीं था, कंडीशन था या नहीं था? आपका जवाब होगा कि था। स्टार्ट करते हैं, देखते हैं एग्जाम्पल यहां पे। अगर वो आएगा मैं जाऊंगा, if he comes, if he comes I shall go. जब तुम लिखोगे मैं पढ़ूंगा, when you write I shall read. जब तक वो यहां ठहरेगी मैं बाहर नहीं जाऊंगा, as long as she stays here I won't go out. जैसे ही तुम वहां जाओगे तुम सोनम से मिलोगे, as soon as you go there, you go there you will meet Sonam. एक चीज आपको यहां पर दिख रही होगी, जो गलती करते हैं ना, कॉमन मिस्टेक जो सारे से होती है, सबको लगता है कि यहां पर गागेगी है तो यहां भी शैल या विल आएगा। चलो यहां पर गागेगी के लिए शैल आया, लेकिन यहां पर गागेगी के लिए शैल या विल नहीं आया। यही यही यहां पर एक टेक्निकल चीज है जो आपको सीखनी है कि जिस साइड, जिस क्लॉज में if, when, as soon as और एज लॉन्ग एज आता है, वहां पर हम shall will plus V one नहीं लगाते हैं, वहां पर हम वी वन या वी फाइव लगाते हैं, वहां पर हम वी वन या वी फाइव लगाते हैं। जिस साइड में if, when, as long as, as soon as होगा, उधर हम वी वन या वी फाइव लगाएंगे, और जो दूसरा साइड होगा उधर हम शैल विल प्लस वी वन लगाएंगे। चलो स्टार्ट करते हैं, या आपको जब इन एक एक करके सबको पढ़ोगे तब समझ में आएगा। अगर या जब वो ये करेगा मैं वो करूंगा, इस तरह का हिंदी का सेंटेंस होता है और अंग्रेजी का स्ट्रक्चर होता है। पहले इफ या वेन आएगा, फिर सब्जेक्ट आएगा, फिर वी वन या वी फाइव आएगा, फिर सब्जेक्ट आएगा, फिर विल प्लस वी वन आएगा। स्टार्ट करते हैं। जब वो लिखेगा मैं पढ़ूंगा। चलो इसको बनाना शुरू करो। जब के लिए हम क्या यूज करेंगे? वेन यूज करेंगे। जब वो लिखेगा तो वेन ही विल राइट नहीं, when he writes, when he writes. मैंने यही बताया ना कि जिस साइड इफ या वेन होगा उस साइड हम वी वन या वी फाइव लगाएंगे। सब्जेक्ट पे डिपेंड करेगा, सब्जेक्ट आपका वह है। वेन ही राइट्स, जब वो लिखेगा। ऐसा नहीं अगर आप ये बनाओगे कि वेन ही विल राइट, मैं पढ़ूंगा आई शैल रीड, तो ये गलत हो जाएगा। हालांकि आपको लग रहा होगा कि ये सही है, बट ये गलत है। मैंने पहले ही कहा कि जिस साइड कंडीशनल वर्ड होगा उधर आप सिंपल प्रेजेंट का यूज करेंगे। तो ये हो जाएगा when he writes I shall read. अगर आप ऐसा बोलते हैं इंग्लिश में तो ये एकदम सही है, when he writes I shall read. जब तक तुम यहां रहोगे, एज लॉन्ग एज, जब तक को एज लॉन्ग एज बोलते हैं, तुम यहां रहोगे, you stay here, you stay here, मैं तुम्हारी मदद करूंगा, आई विल हेल्प यू. वही ऊपर है, जैसे ही तुम वहां जाओगे तुम सोनम से मिलोगे, as soon as you go there you will meet Sonam. Next one, अब इस पर कमांड करते हैं, अगर बारिश होगी, इफ इट रेन्स, ऐसा नहीं कि इफ इट विल रेन, एक मैं शुरू का लिख देता हूं यहां पर, अगर बारिश होगी तो इसको बोलेंगे हम, इसको बोलेंगे हम इफ इट रेन्स, अगर बारिश होगी, अगर बारिश होगी इफ इट रेन्स, अगर आज बारिश होगी इफ इट रेन्स टुडे, अगर आज बारिश होगी मैं नहीं निकलूंगा, if it rains today, if it rains today I will not leave for, अगर आज बारिश होगी मैं ऑफिस के लिए नहीं निकलूंगा, if it rains today I will not leave for office, अगर आज बारिश होगी मैं बाइक से ऑफिस के लिए नहीं निकलूंगा, if it rains today I will not leave for office by bike. Next one, अगर मैं जाम में फंसूंगा मैं तुम्हें कॉल करूंगा, if I stuck, if I stuck in traffic मैं तुम्हें कॉल करूंगा, I'll call you. अगर मैं अपना वक्त बर्बाद करूंगा, if I waste my time, if I waste my time, मुझे कामयाबी नहीं मिलेगी, I'll not get success, I'll not get success, success. Next one, जैसे ही तुम दिल्ली पहुंचोगे, as soon as you reach Delhi, वो तुम्हें कॉल करेगा, he will call you, will call you. Next one, अगर मुझे तुम्हारा ईमेल मिलेगा, if I get your email, if I get your email, मैं तुम्हें पिक्चर भेज दूंगा, I'll send you, I'll send you the picture. Next, अब हम बात करेंगे यूनिवर्सल ट्रूथ की। इसके लिए आपको तो सीखना ही पड़ेगा वी वन वी फाइव। अगर ये आपको नहीं आ रहा है तो आप कतई इसको सीख, इसको सीखने आओ ही मत आप। ज़्यादा वी फाइव यूज़ होगा इसमें। कुछ केसेस हैं जनरल ट्रूथ में जहाँ वी वन भी यूज़ हो सकता है। सूरज पूरब में उगता है, the sun rises in the east. चांद रात को चमकता है, the moon shines at night. Sun नहीं होगा यार, the moon shines at night. Next one, चलो इसमें क्या होता है कि ताहे तीहे तेहे होता है और हम सब्जेक्ट के बाद वर्ब का पहला या पांचवा फॉर्म यूज करते हैं, फिर ऑब्जेक्ट होता है, जैसे सूरज पूरब में उगता है, the sun, the sun rises in the east. पृथ्वी सूरज के चारों ओर चक्कर लगाती है, the earth revolves round the sun. दो और दो चार होते हैं, general truth. Two and two, two and two, अगर आप इस दोनों को एक सिंगल यूनिट मान रहे हो तब मेक्स लगेगा, और अलग मान रहे हो तब फिर मेक लगेगा। Two and two make four या मेक्स फोर। तेल पानी पर तैरता है, ये सब जनरल ट्रूथ है। ऑयल और तैरता है तो फ्लोट्स हो जाएगा ऑन वाटर। प्याज महकता है, ये सब जनरल ट्रूथ है। अनियन स्मेल्स, सब्जेक्ट हल्का वर्ब भारी, ये ट्रिक है मेरा। पानी 100 डिग्री सेल्सियस पर उबलता है, water boils at, water boils at 100 degree Celsius. और अब हम नेचर ट्रूथ की बात करते हैं। देखो इसमें से, इसमें से कोई भी नेचर से रिलेटेड सेंटेंस नहीं है, ये सब जनरल ट्रूथ है कि दो और दो चार होते हैं, तेल पानी पर तैरता है, प्याज महकता है, पानी 100 डिग्री सेल्सियस पर उबलता है। और ये जो सेंटेंसेस हैं ये नेचर सेंटेंसेस हैं, जैसे सूरज पूरब में उगता है, the sun rises in the east, चांद रात को चमकता है, the moon shines at night, तारे आसमान में टिमटिमाते हैं, तारे रात को टिमटिमाते हैं। The stars twinkle at night. आपकी ये स्पेशल क्लास tense की यहीं पर एंड होती है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि जिस तरह के स्ट्रक्चर्स मैंने आपको अभी बताए हैं, ऐसे दस और स्ट्रक्चर्स हैं जो इसी tense से ही जुड़े हुए हैं, tense पर बेस्ड हैं। स्पेशल केसेस में मैंने उसको रखा है। आ, ये आपको मिलेगा डायमंड स्पीकिंग कोर्स में भी, प्लैटिनम स्पीकिंग कोर्स में भी। आप आगे के भी पार्ट को देखिए। वैसे अगर आप चाहते हैं अंग्रेजी बोलना तो कहा जाता है कि देखो ये ऑनलाइन क्लास में पॉसिबल नहीं है, और ये सही कहा जाता है। लेकिन किस ऑनलाइन क्लास में पॉसिबल नहीं है? वहां जहां वन वे कम्युनिकेशन, जहां टीचर एक तरफ से बोल रहा है, आप सुन रहे हैं, आप बोल रहे हैं, टीचर अगर नहीं सुन रहा है तो फिर इस क्लास में आप स्पीकिंग नहीं सीख सकते। यूट्यूब से सीखी हुई अंग्रेजी अधूरी होती है, ये एक यूनिवर्सल ट्रूथ है, शाश्वत सत्य है। इस बात को अपने जहन में आप बिठा लो, क्योंकि बोलने के लिए पार्टनर चाहिए। और अगर आपका पार्टनर एक ट्रेनर हो अंग्रेजी का वेल क्वालिफाइड, जो आपको दो महीने तक छोटे छोटे ग्रुप्स में सिखा रहा हो अंग्रेजी, और कंडीशन है कि अगर आपने इस ग्रुप में एक भी क्लास एब्सेंट नहीं किया तो फिर free one on one session हम देते हैं। जी हाँ, free one on one session. और ये free one on one session her student को मिलता है जो एब्सेंट नहीं करता है पूरी तीस क्लास में। तो एक तो ग्रुप क्लास मिलेगी, फिर वन ऑन वन क्लास मिलेगी, फिर चार महीने का रिकॉर्डेड सेशन मिलेगा जिसमें ये सारी चीजें होंगी। ये कंप्लीट एक कोर्स अलग से मिलता है रिकॉर्डेड, और फिर दस ई बुक्स भी मिलेंगी। इतनी सारी चीजें। दस जुलाई को बैच स्टार्ट, हर दस दिन पे बैच स्टार्ट होता है। अगला बैच दस जुलाई को। कुछ नहीं करना, प्ले स्टोर पे जाके lingow ऐप को इंस्टॉल करना है, इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करना है। अंग्रेजी बोलने से बस आप प्लैटिनम स्पीकिंग कोर्स दूर हैं, आपका काम हो जाएगा। ढेर सारा प्यार, वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर देंगे। All the best, have a wonderful day.